आज के समय में बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको यह लगता है कि उनके जीवन से मज़ा समाप्त हो गया है। उनके जीवन में वो खुशी नहीं रही जो पहले हुआ करती थी और इसका एक मात्र कारण है कि मनुस्या का attention span कम होता जा रहा है। इसका आर्थ है कि आपके ध्यान की अवधी कम होती जा रही है। किसी एक बात पर, किसी एक चीज़ पर अब आप ज़्यादा देड़ तक नहीं टिक सकते हैं। attention span का मतलब है समय की वह अवधी जिसके दोरान कोई ब्यक्ति किसी कारिया पर ध्यान केंदरित करता है। ध्यान बटकने से पहले किसी कारिया पर ध्यान केंदरित करने में बिताए गए समय को ही ध्यान अवधी यानि attention span कहते हैं। अब अगर आप जानना चाते हैं कि आपका attention span कितना है और आप इसको कैसे बढ़ा सकते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। क्योंकि यहीं से पता लगने बाला है कि आपके अंदर कितनी शेहन सीनता है। क्योंकि दोस्तों जिस दिन आप यह समझ जाओगे कि हम जीवन में जितना ध्यान लेकर आए हैं वह ध्यान एकागर जगे है या बिखरा हुआ है तो आपको यह पता चल जाएगा कि काम्याबी आप से दूर क्यों है। हर बार काम्याबी गले निकलते हैं लेकिन मायूस क्यों आ जाते हैं? क्यों बैक फूट पर चले जाते हैं? क्यों चीजें हमें रोग देती हैं? क्यों हमें वापस बाउंस बैक करने में मदद नहीं मिलती? क्योंकि हमारे ध्यान की जो अवधी है वो छोटी होती जा रही है और इसका एक मात्र कारण है शोशल मीडिया, शौट वीडियोज, इंस्टा रील्स, हमारा मोबाइल फोन दोस्तों जरा सोच कर देखो पहले जो फिल्में आती थी वह आई थी तीन गंटे की अगर एक फिल्म का उधारन ले तो शोले जो फिल्म है वो लगभग चार गंटे की है चार गंटे से ध्यान कम हुआ तीन गंटे पर आए लोगों को लगने लगा तीन गंटे पर नहीं ट दॉक्यमेंटरी आई फिर पचास मिनट चालिस मिनट के वीडियोज आने लगे फिर बीस मिनट के वीडियोज ट्रेंडिंग करने लगे और अब अटेंशन इस पहन इतना कम हो गया है कि अब तो लोगों को बस साट सेकिंड में कुछ मज़ेदार देखना है क्योंकि अब तो जमाना ही रील्स का आ गया है दो सेकिंड में कुछ अच्छा नहीं लगा तो हटाओ आगे बढ़ो कुछ नया मज़ेदार देखो एक रील हटाई दूसरी हटाई तीसरी पर आए जहां लोगों की ध्यान अवदी कम हुई है वहीं उनकी समय को बरबात करने की अवदी चुकी है दोस्तों आपको अंदाजा ही नहीं है कि यह सबाब की जिन्दगी किस तरह बरबात कर रहे हैं किस तरह आप इनके जाल में फंसते जा रहे हो लोग अध्यात्म ध्यान से बाहर आते जा रहे हैं और गंदगी को अपने भीतर समेट रहे हैं दोस्तों जिन्दगी क असली मज़ा आपके भीतर है ना कि इन 30-60 सेकंड की अभद्र वीडियो में दोस्तों आज के समय में इनसान सोशल मीडिये के जरीए पैसे कमाने के लिए इस हद तक गिर चुका है कि वह अपनी मर्यादा तक भूल चुका है अंग परदशन करके पैसा कमाना अपने घर की के पैसा कमा रहे हैं लेकिन आप क्या कर रहे हैं आप बस अपने दिमाग के अंदर इनके फैलाए गए गोवर को इकठा कर रहे हो आप अपने तै किये गए लक्षे से भठक रहे हो दोस्तों अगर आपके सामने दो वीडियो चला दी जाए एक में वह वीडियो जिसमें एक ब्यक्ति अबद्र भासा का उपयोग करके आपको हसाने का परियत्न कर रहा है उसमें वह खुलकर गाली गलोच कर रहा है लेकिन वहीपर एक दूसरी वीडियो चलाए जाए जिसमें अध्यात्म की ग्यान की पर्मात्मा से जुड़ी बाते बताई जा रही हो तो आप दोनों में से सबसे पहले उस परमात्मा वाली वीडियो को हटा देंगे और उस से ज़्यादा समय आप उस अभद्र भासा वाली वीडियो को देंगे क्योंकि वह आपको मज़ा दे रही है आपको हसा रही है तो दोस्तों अगर आपके साथ भी यही होता है आप भी ऐसा ही करते हो तो आपको अब समझने की जुरत है आपको ये देखने की जुरत है कि आप किस रहा पर जा रहे हो आज के समय में लगभग 70% लोग ऐसे हैं जो अध्यात्म और परमात्मा से दूर भाग रहे हैं और आता और वहीं 30% लोग ऐसे हैं जो अध्यात्म से जुड़े हैं जो परमात्मा पर विश्वास करते हैं रोज सुभा उठकर परमात्मा का शुक्रिया आदा करते हैं यह वही 30% लोग हैं जिनकी वजह से ये श्रिष्टी थमी हुई है तो दोस्तों आप इन में से कितने पर ग्यान दिया है कि वह किस तरह की वीडियो को देखने में अपना समय लगा रहे हैं वह वीडियो उनको क्या ग्यान दे रही हैं किस तरह के लोग उस वीडियो के अंदर हैं और वह किस तरह की हरकते कर रहे हैं आपका बच्चा क्या सीख रहा है उसका क्या भविश्य तेह हो रहा है और आजकल के माता पिता भी अपने जीवन में इस कदर ब्यस्त हो चुके हैं कि बच्चा उन्हें परेशान न करें इसलिए वह उसके हाथ में मोबाइल फोन थमा देते हैं जिससे उसके सामने जो आता है वह वही देखता है और उसी से ग्यान अरजित करता है फिर चाह चुके हैं तो यह सोचने की जरुरत नहीं है किस से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं है आपको चिंता करने की जरुरत नहीं है आपको जरुरत है तो सिर्फ और सिर्फ ध्यान करनेगी क्योंकि ध्यान ही वह एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे आप अपना अटेंशन स्पैन बढ़ा सकते हैं आप हर काम में और ज्यादा पहले से भी ज्यादा फोकस्ट रह सकते हैं ध्यान के संदर में अगर इस वीडियो में चर्चा की जाएगी तो यह वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा हमारे इस चैनल पर पहले ही ध्यान के संदर में वीडियो बनाये गया है जि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद